ट्यूल यूज डीजल तो हमारी बाइक दुनिया के अनोखी बाइक बन गई है जो की सहीज़ा से चबती है तो वेलकर में आप यूट्यूब चैनल अगर आगर आपने वीडियो देख लिया होगा और अगर नहीं देखा तो अपर आई बटन में लिंक के जा रहा होगा आप उसको देख सकते हैं मैंने एक ब्लेक कला की स्टनर ली है मेरा सपना उस ताइम पूरा हुआ है तो मेरा सपन सब्सक्राइब करेंगे और वो कार्ड लेंगे तो फिलाल हम चलते हैं अपने दोस्त के पास मुस्तकीम उसको लेंगे साथ में और उसके बाद आएंगे यहां पर लेने तो मुस्तकीम भाई आमें मिल गए है और हम चलते हैं सेलुजा डॉटर अचलते हैं और यह पास में आपको यह पास मिलेगा आपको यह अचलते हैं बात करते हैं से आर्ची काड वगर आई की नहीं आई पागे इस तदा कागे तो हैं आई सर्फलेट तो हम करता इंड विडियो बाद आता करता मैं अचलते हैं अचलते बाद वीजिए तो डॉय को अब ब्लोग बताइब हए जानकरे पके तो अटिका पिवेंटे से अचलते हुआ हम लोग को सब्सक्राब तो अचलते कि अश्चाव दो ने ग्र्षाट ए पर आपने शारुख भाई जहाएं देख़ें तो अभी आठी करणर में आपको जानकारी के दुकान में बैठे आराम से केमरा पकड़ाया है आप भूली क्यानी है देखें और आपको भी मैजा चीज़ दिखा तो आधर आही है वाइक है वह डिजल से चलती है याने कि दुनिया के अनोकी बाइक बन गई है जो क्विछ तो डीजल से चलती है तो किसा लगा आपको हमारी बाइप देखके जाने इसा लगा पैटोल कि यह चाहिए तो इसको हम आगे जाकर चेक करा हैं कि यह पेले से अभी भी हुआ यह तो यह देख लेगे यह आठियोफिस हिकारना में कि बाइक को डीजल वाला दी है आमारी कि पीछे जो यह साइन आता है वह साइन भी चला गया है इस इस टाइप की कुछ आती दिए दोनों का एक जो है चिंद बने वे रहते थे यह कुछ भी नहीं आ रहा है ब्लेंग का रहा इस टाइप से तो इसका भी हम थोड़ा आर्टियो पर जाके पता लगाएंगे यह पता नहीं क्यों मैंने वहीजा से बात करें यह नंबर से काम चल जाएगा तो अब दूसरे काड़ में आर्टियो चेक करते हैं यह यह नया काड़ है और यह पुराने इस्टना यलो कलर की उससा काड़ है तो इसके पीछे में आपको दिखाता हूं कि यह देखिए यह यहा अभी क्यों नहीं आ रहा है बहिया से मैंने बात करी दूनों ने बोला आज कल ऐसा ही आरा सब में अब आपको बता दिया कि मैंने एक बलेक कले के इस्टना ली थी तो उसके बारे मैं आपको जानकारी भी देदी सारी चीजे बता दी तो इसका टोटल खर्चा आया मुझे जो गाड़ी नाम ट्रांसवर का वह है 2200 रुपे का और इसमें से में चीज है जो मैंने एक इसी मैंने अपने ही दिस्टिक से गाड़ी यह उठाई थी और अपने ही डिस्टिक में इसको नाम ट्रांसवर करवाई 2014 या 2015 के आसफास से या 2016 के आसफास से मुझे बहुत ज्यादा गन्फरम तो नहीं है लेकिन फिर भी बता दूं आपको कि 2016 के आसफास से गाड़ी में आप जैसे वकर सेगें गाड़ी लेते हो तो उसको एक परसेंट टेक्स आपको जमा करोना पड़ता है तो अगर आप गा गाड़ी का एक परसेंट टेक्स सासर रुप आपको लगेगा उसमें इस्टा प्लस में गाड़ी के जो नाम ट्रॉंसर का खर्चा आता है जो आपने एजेंट को देते हैं वहां के आडियो ऑफिस के एजेंट को जो नाम ट्रॉंसर करता हो उनका तो टोटल मिला कि यह सरकार की जरफ से वह यह बहुत ज्यादा होगा अगर आप सेकेंट इंट बाइक लेने जाते हो तो आपको बहुत ज्यादा पहले घर्चा करना पड़ेगा उसके नाम ट्रॉंसर और बहुत सारे चीजों को इंक्लूड करने में एक डिस्टिक से दूसरे डिस्टिक में अग सब्सक्राइब तो अगर आप दूसरे डिस्टिक से गाड़ी लेकर आरहे हो तो आपको साही जानकारी जो मेरे साथ में हुए है और उसके अलावा आपको कोई जानकरी चाहे आप मुझे कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं मैं आपको कोशिश करूँआ कि सही जानकारी गाड़ी फिलाल बन हो चुगी लेकिन कोई बात नहीं गाड़ी मुझे अच्छी लगती है इसले में इसे लोगा थोड़े से इसके पार्ट्स मिलने में दिक्कत भी आती है लेकिन कोई बात नहीं तो यह बताना था आपको कि मैंने दो इस्टनर अभी तक ले लिए जब से बहुत शोग था तब मुझे यह पहली फेवरेट बाइक है जो मुझे लेने की इच्छा बहुत जड़ा थी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें कमेंड करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें